हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं bliss gvs pharma की। क्विकली एनालिसिस देख लेते हैं, चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ आप देख रहे होंगे स्टॉक एक बुलिश रन के साथ कंसिस्टेंटली ऊपर बढ़ रहा था, कुछ दिन से साइडवेज हुआ और फिर एक फॉल आया। आज फिर से पोटेंशियल देखने को मिला है। तो लेवल्स बता रहा हूँ, वो ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे आप देख रहे होगे ये सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट काम करते हुए नजर आ रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे सपोर्ट है 126, 127, just above the psychological level of 125। 125 का लेवल आपका पड़ता है यहाँ पे, क्योंकि थोड़े से ही नीचे, तो इन लेवल्स के जस्ट ऊपर अपन को ये लेवल समझ आ रहा होगा, क्योंकि यहाँ पे देखोगे 125 के पहले ही आपको बायर्स देखने को मिल जाते हैं, और जो आज बायर्स का लेवल था वो भी यही था, यहीं से बुलिश मोमेंटम देखने को मिला। और यहाँ पे आप देखेंगे सेलर्स का जो एरिया रहा वो ये था, सेलर्स इस लेवल पे थे, दिन भर इसके ऊपर जा नहीं पाया। यहाँ पे आप 141 स्टॉक ने टच किया, बट रिवर्सल उतनी ही तेज़ी से नीचे आते थे। अब आपको एक दो चीज़ें नोटिस करनी है। यहाँ पे ये वाला हर्डल ऊपर देखने को मिला, कंसिस्टेंटली तीन कैंडल्स ने ऊपर हर्डल दिया। ये वन डे टीएफ है इसीलिए, अदरवाइज और कैंडल्स ने भी हर्डल दिया होगा। तो यहाँ पे आप देखें ये हर्डल क्यों बना, यहाँ से ट्रेंड लाइन बन रही थी, ये वाली, ये वाली, और यहाँ हर्डल दिया। अब ये ट्रेंड लाइन भी आप देखेंगे यहाँ से बनती हुई नज़र आ रही है, और ये ट्रेंड लाइन आपको ऊपर वाले लेवल में फिर से हर्डल देगी, जो कि जब आप पहुँच जाओगे वन सिक्सटीज़ की लाइन में, वहाँ पे ये हर्डल देगी। फिलहाल ये वन वन फिफ्टी के आसपास हर्डल था, और मैंने लास्ट वीडियो में भी कहा था 150 सस्टेन करना मुश्किल रहेगा, हो जाएगा तो फिर 165 के आसपास के टारगेट देखने को मिलेंगे। तो 150 से ही रिवर्सल आया क्योंकि वहाँ पे हर्डल था, सेलर्स का एरिया था, साइकोलॉजिकल लेवल था, इसी वजह से यहाँ पे हर्डल देखने को मिला। अब आज स्टॉक ने फिर से बुलिश मोमेंटम दिखाया, तो कल या फिर बाय मंडे आप देखेंगे यहाँ पे जो पहला टारगेट रहेगा वो फिर से कोशिश रहेगी स्टॉक में ये वाली 141 रीच करने की। 141 इसलिए क्योंकि आज यहाँ से डायरेक्ट रिवर्सल आया, और यहाँ पे आप नोटिस करें अगर, तो यहाँ पे आप देखेंगे छोटी छोटी रेड कैंडल्स आएंगी और ये 141 लेवल के आसपास ही हैं। 141 पे इसीलिए यही हर्डल का काम करेंगे। रेजिस्टेंस 141 भी है अभी, तो पहली रेजिस्टेंस 141 है, जो आपका पहला टारगेट रहेगा 141 रहेगा। दूसरा इसी दिशा में अपना पहला दूसरा टारगेट रहेगा 145 का, छोटा सा आएगा बट काम करते हुए नजर आएगा। यहाँ सेलर्स देखने को मिलेंगे, और 150 इसके बाद टारगेट रहेगा अपना मेन, जो कि रिसेंट का हाई भी है यहाँ पे 149.65 और वहीं पे 150 रहेगा। तो ये तीन टारगेट हैं। 150 जब सस्टेन कर लेगा, निकलेगा, तो फिर अपना जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा इसी दिशा में 165 तक रहेगा ऊपर, और 165 के बाद अपना फिर एक और नया साइकोलॉजिकल लेवल बनेगा जो रहेगा 175, ये रहेगा वो तीसरा लेवल। तो फिलहाल अपन को ये दो लेवल काम करते हुए दिखेंगे और दोनों ही एग्जैक्टली हैं, कुछ भी अलग से नहीं बता रहा हूँ, जो जायज़ है वही बता रहा हूँ। आप देखोगे यहाँ से ये लेवल काम करते हुए नज़र आ रहे हैं, पहले भी आए हैं और यहीं से बुलिश मोमेंटम देखने को मिल रहा है। इसीलिए मैं हर बार बोलता हूँ, बार बार बोलता हूँ कि ट्रेंड लाइन्स बनाया करिए, कहीं ना कहीं से आप देखेंगे कुछ ना कुछ मैच होता है तभी रिवर्सल आते हैं, अंधाधुंध रिवर्सल नहीं आते कभी भी कि यहाँ से सडन मोमेंटम आ गया। मेरे पास कमेंट्स भी आते हैं कि सर एकदम से वापस हो गया, एकदम से वापस नहीं हुआ होगा, वहाँ पे पक्के में ब्रदर कुछ ना कुछ ऊपर हर्डल होगा, कहीं ना कहीं से ट्रेंड लाइन आई होगी, रिवर्सल इसी वजह से बना होगा, किसी ना किसी टीएफ पे रिवर्सल्स के चांसेस बने होंगे, इसीलिए वहाँ से हर्डल फेस हुआ होगा। तभी मैं बोलता हूँ बनाया करिए ट्रेंड लाइन्स, तब आपको क्लैरिटी आएगी कि माइंड में, और तब आपको कॉन्फिडेंस रहेगा अपने स्टॉक में कि आप होल्ड करें या फिर सेल कर दें। आपको मुझसे पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी उस दिन से कि सर बेच दूं या फिर और रुकूं। आप अपने आप डिसीजन ले लोगे कि यार अभी और जाएगा स्टॉक, अब पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप उस दिन से खुद, खुद से डिसीजन अपने आप लोगे, क्लैरिटी रहेगी आपके माइंड में कि ट्रेंड लाइन है, हर्डल ऑब्वियसली रहेगा, छोटा सा पुल बैक रह सकता है। यहाँ भी वही हर्डल रहा, उसका पुल बैक का अंदाज़ा रहा था ना, थोड़ा ज़्यादा पुल बैक हो गया, बस 128 तक गिर गया था। इसके बाद आप देखेंगे फिर से वो मोमेंटम आएगा, यहाँ से री एंट्रीज हो रही है, नए बायर्स जुड़ रहे हैं फिर से स्टॉक में, और अब वो टारगेट फिर से 150 के बाद अपन को 165 का दिखाएंगे। तो ऐसे चल रहा है स्टॉक ऊपर की दिशा में। सपोर्ट्स की कुछ बार लेवल बता देता हूँ। तो यहाँ पे अपना जो पहला सपोर्ट भी अगर स्टॉक में फॉल करता है अगर, तो 133 ही रहेगा, और 133 के बाद जो आज का लेवल था वो सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक फॉल नहीं हो रहा है 126 के नीचे, 126, 125, 125 भी एक सपोर्ट है, बट 126 के नीचे ही नहीं जा रहा है। तो ये दो ही सपोर्ट लेके चल रहे हैं। अगर 125 ब्रेक होगा तो वीकनेस दिखाएगा थोड़ी सी, तो नीचे वाले ट्रेंड लाइन तक आ जाएगा, बट वन, वन, 126 नहीं गिर रहा है, नहीं टूट रहा है, तो ऊपर की दिशा ही पकड़ के रखेगा स्टॉक। तो होपफुली सारी चीज़ें क्लियर होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.